हेलो दोस्तों, चलिए आज की क्लास शुरू करें। आज की क्लास में आप पढ़ने वाले हैं क्लास सिक्स सीजी बोर्ड के अंतर्गत प्रश्नावली क्रमांक दो दशमलव एक के प्रश्न क्रमांक सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां, पांच महत्वपूर्ण प्रश्नों को आज हल करने वाले हैं। ऐसे विद्यार्थी जो नवोदय चयन परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं वो भी आज के वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि आज का जो पांच महत्वपूर्ण प्रश्न है नवोदय के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अर्थात कक्षा छठवीं वाले विद्यार्थी तो इस वीडियो को पूरा देखेंगे ही देखेंगे, इसके साथ ही साथ नवोदय वाले भी देखिए। दोस्तों आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Ujjwal Lakshya, जिसमें हम गणित को बहुत ही बारीकी से सिखाते हैं, बहुत ही अच्छे समझ के साथ सिखाते हैं। यदि आप अभी तक हमारे चैनल अर्थात Ujjwal Lakshya यूट्यूब चैनल से नहीं जुड़े हैं तो सबसे पहले चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए। इससे हम जो भी नया वीडियो आपके लिए बनाएंगे वो आपके मोबाइल पर सबसे पहले नोटिफिकेशन के माध्यम से जाएगा। इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। प्रश्न क्रमांक सात है, निम्नलिखित संख्याओं की पूर्ववर्ती संख्याएं लिखिए। प्रश्न क्रमांक सात है। इसमें पांच प्रश्न दिए गए हैं प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इन संख्याओं का पूर्ववर्ती संख्या लिखना है। अब बच्चों आपको बता दें कि पूर्ववर्ती संख्या क्या होता है। आपने कक्षा चार में, कक्षा तीन में पढ़ा था, ठीक पहले की संख्या, जस्ट बिफोर, आपने पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? जैसे कि यहाँ पर यदि पाँच है तो पाँच के ठीक पहले की संख्या क्या होगा? चार होगा, ठीक है। इसी को आपने जस्ट बिफोर नाम से पढ़ा था इंग्लिश मीडियम में, ठीक पहले की संख्या। तो इसी को कहा जाता है पूर्ववर्ती संख्या। जो संख्या दिया गया है उसके ठीक पहले की संख्या उसको पूर्ववर्ती संख्या कहा जाता है। अब यहाँ पर छोटे-छोटे जब प्रश्न रहते हैं, छोटे-छोटे संख्या रहते हैं, उसको तो हम मौखिक बना लेते हैं, लेकिन जब संख्याएं बड़ी हो जाती है तो उसे किस प्रकार से हल करेंगे, आइए देखते हैं। इसको मैं यहाँ से मिटा रहा हूँ, जो हमने उदाहरण के रूप में लिखा है, उसके बाद के प्रश्न को मैं लिख रहा हूँ जो पुस्तक में दिया गया है। पहला प्रश्न आप देख सकते हैं, आपके प्रैक्टिस के लिए, समझ के लिए छोटा सा प्रश्न दिया है पच्चीस। आप इसमें और प्रैक्टिस के लिए अन्य संख्याएं लिख सकते हैं। इसका हल कैसे होगा देखिए, किस प्रकार से लिखेंगे। कॉपी में लिखेंगे हल पहला, पच्चीस की, पच्चीस की कौन सी संख्या, पूर्ववर्ती संख्या, पच्चीस की पूर्ववर्ती संख्या। जो पांच अलग-अलग प्रश्न हैं, ये तो सातवां प्रश्न का पांच खंड है, उसी प्रकार आठवां है, नौवां है, दसवां है, ग्यारहवां, बारहवां है। देखेंगे क्या क्या प्रश्न है। पूर्ववर्ती संख्या बराबर क्या हो जाएगा, जो पच्चीस है, जो पच्चीस है उसमें आप एक कम करोगे। अब क्यों करोगे एक कम, देखिए पाँच का जो पूर्ववर्ती संख्या होता है चार, छः का होता है पाँच। आप देख सकते हैं चार जो है पाँच से एक कम है, है कि नहीं है? ठीक पहले आता है। तो यदि हम इसमें एक कम करते हैं तो चार मिल जाता है। तो यही जो मेथड है हर प्रश्न के लिए लागू होगा जहाँ जहाँ पूर्ववर्ती संख्या पूछा गया है। तो इसी प्रकार से आपको हल करना है, जो संख्या दिया गया उसको यहाँ पर लिखना है। तो 25 की पूर्ववर्ती संख्या बराबर ये हो जाएगा 24। तो यही जो है इसका उत्तर है, यही इसका क्या है, उत्तर है। अब उसके बाद दूसरा प्रश्न जो दिया है, दूसरा प्रश्न जो दिया है आप देख सकते हैं उन्यासी है, सेवेंटी नाइन है। इसे आप बना लेंगे। कैसे बनाएंगे? यहाँ पर उन्यासी के यहाँ पर 25 के जगह उन्यासी को लिखेंगे और उन्यासी में एक कम करेंगे, आपको मिल जाएगा, कितना मिल जाएगा, अठहत्तर। इसे आप लोग अभ्यास करना, इसलिए बनाना। उसके बाद जो तीसरा प्रश्न है आप देख सकते हैं वो दिया है 520। कितना दिया है, 520। तो गलतियां कहाँ होती है देखिए, यहाँ पर हम लिख देंगे प्रश्न क्रमांक तीन का उत्तर, ठीक है, 520 की पूर्ववर्ती संख्या। यहाँ तक आप सही तरीके से लिखते हो। और गलतियां कभी-कभी विद्यार्थियों से ऐसा हो जाता है 520 ऋण एक हो जाता है, कभी-कभी इस प्रकार से हो जाता है। तो आपको बता दें ये लिखने का तरीका गलत है। आप कहाँ पर लिखेंगे, एक को यहाँ पर लिखेंगे और इसे आप घटा देंगे तो 10 में से एक कम करेंगे 9 और ये हो जाएगा एक और ये हो जाएगा 5, तो 519 होगा। उसके बाद जो चौथा प्रश्न है, चौथा प्रश्न है वो है एक हज़ार एक सौ, एक हज़ार एक सौ। तो इसका कितना आएगा कमेंट करो, तो एक हज़ार एक सौ का कितना आएगा कमेंट करो। क्या करेंगे इसके लिए भी, यहाँ पर हम लिखेंगे एक हज़ार एक सौ की पूर्ववर्ती संख्या। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा एक हज़ार एक सौ। अब इसको आप घटाइए, अब इसको आप घटाते जाइए, कितना होगा बताइए, कितना होगा, शून्य में से एक कम नहीं होगा, उससे हम क्या करेंगे, चिल्हर कराएंगे तो यहाँ पर हो जाएगा नौ, यहाँ पर भी नौ, ये शून्य, ये एक, एक हज़ार निन्यानवे। कितना हुआ, एक हज़ार निन्यानवे। और उसके बाद है अगला जो प्रश्न है वो है बावन तीन सौ बत्तीस, अर्थात बावन हज़ार तीन सौ बत्तीस। ठीक है, तो इसको भी बना लोगे तो ये बहुत आसानी के साथ प्रश्न क्रमांक सात को हल कर लोगे। अब हम प्रश्न क्रमांक आठ को हल करते हैं, देखते हैं प्रश्न क्रमांक आठ में क्या है। अब प्रश्न क्रमांक आठ में आप देख सकते हैं निम्नलिखित संख्याओं की परवर्ती संख्याएं लिखना है। कौन सी संख्या लिखना है, परवर्ती संख्याएं लिखना है। अब यहाँ पर चार अलग-अलग संख्या दिया गया है, उसकी आपको क्या ज्ञात करना है, परवर्ती संख्या। इसके पहले हमने ज्ञात किया था पूर्ववर्ती संख्या, इस प्रश्न में परवर्ती संख्या कहा गया है। तो परवर्ती संख्या किसे कहा जाता है, देखिए जैसे पाँच के ठीक पहले आता है चार, तो इसे कहा जाता है पूर्ववर्ती, क्योंकि ये पाँच के पहले हैं। तो जो संख्या पाँच के ठीक बाद आएगा, अर्थात किसी भी संख्या के ठीक बाद जो आएगा वह उस संख्या का परवर्ती संख्या होता है। तो यहाँ पर जो छः है, यहाँ पर जो छः है वो पाँच की क्या होगा, परवर्ती संख्या। अब आप देखो छः और पाँच में क्या अंतर है। छः और पाँच में आप देख सकते हैं, यदि हम पाँच में एक मिला देते हैं, पाँच में एक मिला देते हैं तो छः प्राप्त होता है। यदि पाँच में एक घटा देते हैं तो चार प्राप्त होता है। अर्थात एक जो है, एक जो है Parvarti purvarti sankhya घट ज्ञात करने के लिए बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यदि हमको पूर्ववर्ती ज्ञात करना है तो एक घटाना पड़ेगा, यदि हमको परवर्ती ज्ञात करना है तो एक को जोड़ना पड़ेगा। ठीक है, अब चलिए इसमें कौन-कौन से प्रश्न दिया गया है आपके प्रैक्टिस के लिए और उसे आप किस प्रकार से हल कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। एक प्रश्न मैं हल करूंगा, बाकी को आप लोग बनाएंगे। ठीक है, प्रश्न है देखिए पच्चीस, पच्चीस को अभी हमने बनाया था तो अभी पच्चीस को मैं नहीं बनाऊंगा, आप लोग बनाएंगे। उसके बाद है पाँच सौ बीस, ठीक है, उसके बाद है ग्यारह सौ, उसके बाद है बावन हजार, बावन हजार तीन सौ बत्तीस। तो चलिए हम एक काम करते हैं, प्रश्न क्रमांक चार को ही हल कर लेते हैं। इसको आप अच्छे से समझ जाइए, बाकी प्रश्नों को आप आसानी से हल कर लोगे। देखो सारे प्रश्न एक ही तरीके से बनेंगे, कैसे बनाएगा देखो यहाँ पर देखिए हल, हल लिखने के बाद इसको बना रहे हैं तो आप पहला लिखेंगे, इसको बना रहे हैं तो दूसरा, उसको बना रहे हैं यहाँ पे चौथा। हम चौथा बना रहे हैं इसलिए यहाँ पर चौथा लिखेंगे। जो प्रश्न का क्रमांक है उसको बिल्कुल सही तरीके से आपको लिखना है, आगे पीछे करोगे तो आपका उत्तर गलत माना जाएगा। अब देखिए कितना दिए हैं, बावन हजार तीन सौ बत्तीस की परवर्ती संख्या, परवर्ती संख्या ऐसा सबके लिए लिखना, ठीक है, ऐसा सबके लिए लिखना। यहाँ पर सिर्फ संख्या बस चेंज होगा, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे बराबर करेंगे, जो संख्या लिखा है उसको एक बार और लिखेंगे और इसमें जोड़ देंगे क्या, एक को। क्या जोड़ देंगे, एक को। तो यहाँ पर हो जाएगा दो और एक तीन, ये तीन, ये तीन, दो, पाँच, बावन हजार तीन सौ तैंतीस। इसी प्रकार से इसके बाकी प्रश्नों को आपको हल करना है। चलिए अब बात करते हैं कि प्रश्न क्रमांक नौ में क्या दिया गया है, उसे हम किस प्रकार से हल कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने प्रश्न क्रमांक नौ और प्रश्न क्रमांक दस दोनों को एक साथ लिखा है। बहुत ही बेहतर कॉन्सेप्ट है। देखिए यहाँ पर पूछ रहा है कि छह अंकों की सबसे छोटी purn sankhya लिखो। सबसे छोटी purn sankhya आपको लिखना है, कितने अंकों की, छह अंकों की।
केवल सबसे छोटी संख्या लिखा रहता तो आप तो तुरंत बना देते, लेकिन सबसे छोटी purn sankhya बोल दिया गया है तो सबसे छोटी purn sankhya वो भी छह अंकों की, वो क्या हो सकती है? ऐसे मन में आपके कंफ्यूजन हो रहा होगा। तो देखिए बच्चों, प्राकृत संख्या या purn sankhya दोनों में केवल एक ही अंतर है कि प्राकृत संख्या एक से शुरू होता है और purn sankhya शून्य से शुरू होता है, बाकी हर एक चीज उनके साथ लागू होता है। ठीक है, बाकी हर एक चीज उनके साथ लागू होता है। चलिए देखते हैं कि सबसे छोटी purn sankhya क्या होगी छह अंकों की। कितने अंकों की? छह अंकों की। देखिए इसका हल क्या होगा, बहुत ही सिंपल है। हम जानते हैं कि एक अंक की सबसे छोटी संख्या एक है, है कि नहीं? सबसे छोटी संख्या एक अंक की। अब चूंकि प्राकृत कहा गया है तो सबसे छोटी संख्या एक अंक की शून्य होगा, है कि नहीं? सॉरी, purn sankhya कहा गया है तो सबसे छोटी संख्या जो है शून्य होगा एक अंक की। लेकिन यहाँ पर छह अंक का कहा गया है तो छह अंक कैसे बनेगा? यदि हम छह बार शून्य करेंगे क्या? छह बार शून्य भी करते हैं तो भी तो गलत हो रहा है, है कि नहीं? क्योंकि यहाँ पे purn sankhya ऐसे सोच रहे हो तो ये टोटल वास्तव में गलत है। ठीक है, ये गलत है। एक अंक की सबसे छोटी purn sankhya कहा जाता तो शून्य होता। दो अंक के लिए देखिए ये दो अंक का हो गया। तीन अंक के लिए शून्य मिला दीजिए, तीन अंक हो गए, एक अंक, दो अंक, तीन अंक, ये चार अंक, ये पांच अंक और ये छह अंक। ठीक है, आप गिन लीजिए, एक अंक, दो अंक, तीन अंक, चार अंक, पांच अंक, छह अंक। अब आप यहाँ पे कॉमा लगा दीजिए तो कितना हो गया, एक लाख। छह अंकों की सबसे छोटी purn sankhya एक लाख होगी। उसी प्रकार पांच अंकों की सबसे बड़ी purn sankhya, पांच अंकों की सबसे बड़ी purn sankhya, तो देखिए पांच अंकों की एक अंक की कितना होता है, सबसे पहले देखिए एक अंक का होता है नौ, सबसे बड़ी संख्या। आप जानते हैं नहीं भाई, एक अंकों का सबसे बड़ी संख्या purn sankhya है तो नौ। अब एक अंक का नौ है तो दो अंक का निन्यानवे, तीन अंक का नौ सौ निन्यानवे, चार अंक का, ये पांच अंक का, ये छह अंक का। जितना अंक का पूछा गया है, यहाँ पर कितने अंक का पूछा गया है, पांच अंक का, मैंने छह अंक का लिख दिया। चलिए इसको हटा देते हैं। ये पांच अंक की सबसे बड़ी purn sankhya है, इसे आप यहाँ से क्या कर दीजिए, कॉमा लगा दीजिए, हो गया। ठीक है, अब प्रश्न ग्यारह क्या कहता है, देखिए जो इसी से जुड़ा हुआ है, देखिएगा। देखिए ग्यारहवां नंबर का प्रश्न है, छह अंकों की सबसे छोटी व पांच अंकों की सबसे बड़ी purn sankhya का अंतर क्या है। कैसे बनाएंगे, कैसे बनाएंगे, देखिए बच्चों, जैसा जैसा प्रश्न में कहा गया है वैसे वैसे आपको लिखते जाना है। सबसे पहले लिखिए छह अंकों की सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटी purn sankhya. तो यहाँ पर लिखोगे छह अंकों की सबसे सबसे छोटी सबसे छोटी purn sankhya क्या बताया अभी हमने? सब छह अंकों की सबसे छोटी purn sankhya क्या था, क्या है? एक के बाद आप कितने बार शून्य लिखेंगे? पांच बार शून्य लिखेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। उसके बाद कहा जा रहा है पांच अंकों की सबसे बड़ी पूर्ण संख्या, तो यहाँ पे लिखोगे पांच अंकों की सबसे बड़ी, ठीक है, सबसे बड़ी purn sankhya, पांच अंकों की सबसे बड़ी purn sankhya. तो ये हो जाएगा एक अंक, दो अंक, तीन अंक, चार अंक, पांच अंक, ठीक है, पांच बार नौ। अब इसमें कहा जा रहा है दोनों का अंतर, अर्थात दोनों के बीच में कितना अंतर है, तो क्या करोगे आप, यहाँ से इसको क्या करोगे, घटाओगे। अंतर मतलब क्या होता है बच्चों, दोनों के बीच आप कितना डिफरेंस है वो पता करना। तो डिफरेंस पता करने के लिए एक में बड़ी संख्या से छोटी संख्या को घटाते हैं, तो यहाँ पे घटा लीजिए। अब देखिए घटाना, घट इसको घटाते समय गलतियाँ कहाँ होती है, आप इसको ऐसे लिख देते हैं, देखिए इस प्रकार से, ठीक है, ये छः अंकों की संख्या है। अब इस प्रकार से आपने लिख दिए, इस प्रकार से जैसे लिखें आप कैसे भी कर लो, इसका उत्तर गलत ही आएगा, इसका उत्तर गलत ही आएगा। तो आपको लिखते समय इसे ध्यान रखना है, इकाई के नीचे इकाई, दहाई के नीचे दहाई। अब देखिए शून्य में से नौ घटेगा क्या? नहीं घटेगा। तो क्या करेगा, इसका पास जाएगा, इसके पास जाएगा, इसके पास भी कुछ, ऐसे करते करते इसके पास जाएगा। तो ये जो है एक लाख जो है उसको चिल्हर कराएगा, तो एक लाख यहाँ पर आकर के हो जाएगा दस गुना दस भाग में बढ़ जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये दस हो जाएगा, ये नौ हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आप देखेंगे ये नौ हो जाता है, ये नौ होता है, ये भी नौ, ये और आखिरी हो जाता है दस। तो ये दस में से नौ कम करोगे एक बचेगा, ये नौ में से नौ शून्य, ये शून्य, ये शून्य, ये शून्य। इस प्रकार से आप देख सकते हैं एक बचा, कितना बचा, एक बचा। तो इस प्रश्न का जो उत्तर है वह होगा एक। इस प्रकार से पांच महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके प्रश्नावली में दिया गया है उसको हमने हल किया। अगले प्रश्न में अगला जो वीडियो आएगा उसमें हम तेरह, चौदह, पंद्रह ये तीन प्रश्नों को हल करने वाले हैं। उसके बाद प्रश्न क्रमांक सोलह का एक और वीडियो आएगा। प्रश्न क्रमांक सोलह बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। Ujjwal Lakshya यूट्यूब चैनल से जुड़े रहिए। नमस्कार।